हेलो व्यूअर्स, आइए आज बात करते हैं about the caring of hair, how to keep the hair black. ये Murabba हलेला है, Murabba ahli laj और हड़का मुरब्बा। ये बड़ी हड़का मुरब्बा है। अगर ये बड़ी हड़का मुरब्बा नहीं मिलता है तो ये छोटी हड़का मुरब्बा है, ये भी चलेगा। <clears throat> इसको इस्तेमाल करने, वैसे बहुत सारे इसके यूजेज हैं, लेकिन हम सिर्फ एक यूज़ के बारे में बात करेंगे। इसको रात को सोने से पहले पानी से धो करके और थोड़ा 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 चबा कर खाया जाए। जितनी ज़्यादा से ज़्यादा देर में इसको खा सकें आप, बिल्कुल चबा करके चूस करके खाना है। लास्ट में जो गुठली बचती है उसको मुंह में रख करके बहुत देर तक चूसते रहें। चूसते चूसते वो गुठली टुकड़ों हो जाती है, टूट जाती है और उसको फिर थूक दें। इस तरह से आप मुसलसल करें तो आपके जो बाल हैं वो काले रहते हैं, एक लंबी मुद्दत तक, एक नेचुरल एज तक ब्लैक ही रहते हैं। और अगर कुछ सफ़ेद हो चुके हैं तो वो सफ़ेद रहते हैं, लेकिन बाकी काले ही रहते हैं। और मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है कि इसको at the age of thirty start कर देना चाहिए, ताकि आपके आगे बाल काले ही बने रहें, सफ़ेद होना जो शुरू हो जाते हैं वो काले ही रहें। इस तरह से मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है ये। और इसके अलावा इसको खाने से बहुत सारी ऐसी डिजीज़ेज जो आप अगर इसको नहीं खाते तो होने वाली थी, वो नहीं होती हैं और आपको मालूम भी नहीं होता कि कितनी डिजीज़ डिजीज़ से आप बच गए हैं। तो ये Murabba हलेला का एक बेहतरीन इफ़ेक्ट है कि बालों को चमकदार रखता है, हेल्दी रखता है, ब्लैक रखता है। तो ये बड़ी हड़ का मुरब्बा, ये छोटी हड़ का मुरब्बा। लेकिन अगर मुरब्बा नहीं मिलता है तो फिर हम ये हलेला स्याह या काली हड़ या जंगी हलेला, छोटी हड़ कहते हैं इसको, इसका एक पीस मुंह में रख करके चूस करके कंज्यूम करना है। इतनी देर तक चूसना है कि ये पूरा कंज्यूम हो जाए, ख़त्म हो जाए। इसको चबाना नहीं है, चूसते चूसते चबाना। इसका एक टाइम ये हो सकता है कि खाना खाने के बाद आप मुंह में रख करके चूसते रहें, मॉर्निंग वॉक पे जाते हैं, इवनिंग वॉक पे जाते हैं, उस वक्त मुंह में डाल के चले जाएँ और चूसते रहें, इस तरह से ख़त्म करें। हाँ, एक बात ध्यान ये रखें कि ये जब आप बाज़ार से, मार्केट से परचेज़ करेंगे तो इस तरह के पीसेस भी इसमें साथ में आएंगे। इन पीसेस को आप सेलेक्ट करके, चूज़ करके फेंक दें, छानबीन करके, और इस तरह के पीसेस आपको इस्तेमाल करने हैं। तो ये एक ख़ास बात ध्यान रखने की है। Murabba हलेला का आप इस्तेमाल शुरू करें और आप देखेंगे कि आपके बालों में कितनी हेल्थ आ जाती है, कितनी ब्लैकिशनेस आ जाती है। और just to keep your your hair healthy, you should start it right now.